जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, जहां होंगे मस्त होंगे। दोस्तों ये जो वीडियो होने वाला है आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD के मेडिकल में जो आप लोग का डॉक्यूमेंटेशन होता है, तो उस डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगता है और कौन किस डेट का लगता है। तो बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन रहता है इस बात पर, इस डॉक्यूमेंट्स को लेकर कि हम कौन सा डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएँ और किस डेट से पहले crucial date Kya hota hai, उससे पहले का होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सब अभी से आप लोग अरेंजमेंट करना लगिएगा और अगर कुछ बनवाना हो नया तो उसमें भी बनवा लीजिएगा, क्योंकि अभी टाइम है आपके पास। बाद में जब आप लोगों को जब मेडिकल में जब रिजेक्ट किया जाएगा डॉक्यूमेंट्स के कारण तो बहुत ज़्यादा आप लोगों को अफसोस होगा। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स लगता है वो आपका लगता है एक आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ का मतलब आपके पास एक वोटर आईडी होना चाहिए या फिर आधार कार्ड होना चाहिए, फोटो आईडी जिसमें आपका फोटो हो, एड्रेस हो, नाम पता सब कुछ अच्छे से लिखा हो, वो आपके पास होना चाहिए। वो प्रॉपर होना चाहिए, मतलब कि जो भी आपका नाम लिखा हुआ है, जो भी डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, वो आपका आगे जो भी डॉक्यूमेंट्स हो उसमें सब कुछ सेम होना चाहिए। अगर ऊपर नीचे होता है तो फिर आप लोगों को दिक्कत होगा। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका एक आईडी प्रूफ, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का एडमिट कार्ड जो आप लोगों को रिलीज़ किया जाएगा, जो वेबसाइट से मिलेगा आप लोगों को, वो आप लेकर जाइएगा मेडिकल के लिए, जो थर्ड फेज़ का एग्जाम के लिए मिलेगा आप वो लेकर जाइएगा। उसके बाद देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है आप लोगों का यहाँ पे डोमिसाइल, जिसको रेसि-, लोकल रेसिडेंशियल बोलते हैं हम लोग, और एक होता है जिसका जाति आवासीय जिनका बनता है। इन सभी चीज़ में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कि क्या मेरा crucial date से पहले का होना चाहिए या crucial date का बाद का होना चाहिए या कब का होना चाहिए। तो देखिए जो भी आपका है डोमिसाइल, डोमिसाइल का वैल्यू आपका तीन साल का होता है, ठीक है। तो या तो उसको नया हो तो भी चल जाएगा या पुराना हो तो भी चल जाएगा। डोमिसाइल में किसी तरह कोई दिक्कत नहीं होता। जो रेसिडेंशियल, बहुत लोग इसको लोकल रेसिडेंशियल भी बोलते हैं, जिस स्टेट्स के हैं आप उसका ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। क्योंकि इसमें जो आपका SSC GD में जो आप लोगों का कटअप बनता है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज बनता है, स्टेट वाइज बनता है, स्टेट में भी डिस्ट्रिक्ट वाइज बनता है। तो डिस्ट्रिक्ट में भी आपको बहुत सारा आता है, नक्सल आता है, जनरल एरिया आता है, तो इसलिए ये जो है इसका इंपॉर्टेंस जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप लोग इसको ज़रूर से बना लीजिएगा। अगर तीन साल से ज़्यादा पुराना हो गया तो नया बनवा लीजिएगा, ठीक है। अगर तीन साल से तीन साल के अंदर ही है तो चल सक चल जाएगा, हंड्रेड परसेंट चल जाएगा, ठीक है। अगर आप बनवाना चाहते हैं नया तो आप बनवा सकते हैं, कोई ज़्यादा ये इशू नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं मेन जो भी कैटेगरी से आते हैं, जैसे कि ई डब्ल्यू से आते हैं, एस टी एस सी से आते हैं, ओ बी सी से आते हैं, उनके लिए उनके लिए सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है crucial date के पहले का। देखिए crucial date के पहले होता क्या है वो हम आपको बता देते हैं। crucial date वो होता है जब आप किसी फॉर्म को जब भरना स्टार्ट करते हैं, जिस दिन से फॉर्म अप्लाई होता है उस दिन होता है उसका crucial date. जैसे कि मान लीजिए कि आज आज के दिन से अगर कोई फॉर्म भरना स्टार्ट होता है तो crucial date आज का हुआ, आज से पहले का आपका जो है आवासीय या फिर जाति आपका होना चाहिए, उसको बोलते हैं crucial date. अब कुछ लोगों का मन में डाउट होता है कि उस समय तो मेरे पास जाति आवासीय नहीं था तो क्या हम नया बनवा लेंगे तो अब चल जाएगा? तो देखिए ये डिपेंड करता है, किसी किसी सेंटर पे इसको नेसेसरी तौर पे मांगा जाता है। हालांकि आपके गाइडलाइन में भी लिखा हुआ है कि आपको क्रूशियल डेट का पहले का होना चाहिए। अगर पहले का नहीं है तो आप नया भी बनवा के लेके जा सकते हैं। और जो पुराना वाला आपके पास, चाहे वो पुराना चाहे जब का हो, चाहे चार साल पाँच साल पहले का भी हो, वो वाला भी आप लेकर जाइएगा, ये प्रेफरेंस के लिए, ताकि वहाँ पर आपको रिजेक्शन ना मिले इस सर्टिफिकेट के कारण। ये हो गया। और कुछ कैटेगरी में जो है जिनका हाइट चेस्ट में छूट चाहिए होता है उनको एक एनेक्सर भी बनवाना पड़ता है। तो एस टी एस सी वाले, एस टी वाले लोगों को एनेक्सर भी बनाना पड़ता है, वो एनेक्सर भी आप बनवा लीजिएगा एस टी एस सी वालों को, ठीक है। और फिर उसके बाद आप लोगों को फोटो लेकर जाना होता है। उसके बाद आपको बेसिक चीज़ होता है, जैसे कि आप टेंथ पे फॉर्म भर रहे हैं तो टेंथ का मार्कशीट, एडमिट कार्ड, आप ये सब लेके जाना। और जो भी हम डॉक्यूमेंट्स अभी आपको बता रहे हैं ये बिल्कुल ओरिजिनल आपके पास होना चाहिए। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है, छः फोटो होता है। और जितना भी डॉक्यूमेंट्स आपको बताए हैं सभी का जेरोक्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स बताए हैं सभी का जेरोक्स, ये टेंथ तक बेसिक होता है। अगर आप इससे अगर आगे भी फॉर्म में फिलअप किए हैं तो आपको वो जो डॉक्यूमेंट्स है वो शो करना होगा। हाँ, और पासिंग सर्टिफिकेट भी टेंथ का जो लास्ट में जो मिलता है पासिंग सर्टिफिकेट, वो सर्टिफिकेट भी वहाँ मांगा जाता है, सभी ओरिजिनल। और अगर उससे बाद आप एडिशनल कुछ दिए हैं, जैसे कि ग्रेजुएशन दिए हैं या फिर आप ट्वेल्थ का दिए हैं या फिर जो भी हायर क्वालिफिकेशन दिए हैं, वो हायर क्वालिफिकेशन आप लोगों को वहाँ पे शो करना होगा जिस दिन आपका मेडिकल, जिस दिन आप लोगों का डॉक्यूमेंटेशन होगा। मेडिकल से पहले आप लोगों का डॉक्यूमेंटेशन होता है, मेडिकल में जाने से पहले आप लोगों का डॉक्यूमेंटेशन होता है, उसके बाद ही आप लोगों का मेडिकल का प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो बहुत सारे लोग जो हैं कि इसके कारण पिछली बार का भी आप मेरा मेडिकल देख, मेडिकल का वीडियो देख लीजिएगा, फर्स्ट डे के फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग जो है कि वो इस डॉक्यूमेंटेशन में वो बाहर हो गए थे। तो इसलिए आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा ये वीडियो इंपॉर्टेंट होता। जो भी कैंडिडेट जो है फिजिकल क्वालिफाई कर लिए हैं और उनको उम्मीद है कि उनका मेडिकल उनको बुलाया जाएगा, मेडिकल का एक हम कटअप भी बनाए थे, उससे आप जाके देख लीजिएगा। तो जिनका भी लगता है कि उनको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा तो आप ये सारा डॉक्यूमेंट्स जो है बिल्कुल पहले से ही प्रिपेयर करके रखिएगा। बाकी ये वीडियो आप लोगों को कहाँ तक अच्छा लगा है ज़रूर बताइएगा, और किसी तरह कोई डाउट है जो पूछना चाहते हैं तो नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मेरा इंस्टाग्राम का आईडी मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके हमें फॉलो जाके मैसेज कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, फॉलो जरूर कर लीजिए, मैसेज तो सभी लोग कर देते हैं लेकिन फॉलो बहुत कम लोग करते हैं, तो जो भी लोग मैसेज करें कृपया करके आप लोग फॉलो जरूर कर लें। आ, मिलते हैं हम लोग किसी अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।